कक्षा छ संस्कृत पुनरावृत्ति पाठ वर्ण परिचय। संस्कृत में वर्ण तीन प्रकार के होते हैं, स्वर वर्ण, व्यंजन वर्ण और अयोगवाह। स्वर में अ से औ तक तेरह स्वर होते हैं, अ, आ, हर्षई, दीर्घई, हर्षौ, दीर्घौ, री री री, ए, ऐ, ओ, औ। संस्कृत भाषा में दीर्घ और री दो अधिक स्वर माने गए हैं जो हिंदी में नहीं होते हैं, इसलिए संस्कृत में स्वरों की संख्या तेरह है। इनको दो भागों में बांटा गया, ह्रस्व और दीर्घ स्वर। जिनको बोलने में कम समय लगता है उन्हें ह्रस्व, जिनको बोलने में अधिक समय लगता है उसे दीर्घ स्वर कहते हैं। ह्रस्व स्वर में अ, इ, उ, री, री पांच हैं। दीर्घ स्वर में आ, दीर्घई, दीर्घौ, री, बाकी जो बचे वे संयुक्त स्वर कहलाते हैं। व्यंजन क से ह तक हैं, कुल तैतीस व्यंजन हैं। क ख ग घ ङ को कवर्ग, च छ ज झ को चवर्ग, ट ठ ड ढ न को टवर्ग, त थ द ध न को तवर्ग, प फ ब भ म को पवर्ग, य र ल व को अंतस्थ और श श स ह को ऊष्म व्यंजन कहा जाता है। व्यंजन अक्षरों में नीचे दाहिनी ओर झुका हुआ तिरछा लाइन लगता है जिसे हलंत कहते हैं। अयोगवाह, जो न तो स्वरों की और न व्यंजनों की गिनती में आते हैं वे अयोगवाह कहलाते हैं। अनुस्वार और विसर्ग को अयोगवाह कहा जाता है। इनका उच्चारण स्वरयुक्त व्यंजन वर्णों के साथ होता है, जैसे हंस, कौशल आदि। संयुक्त व्यंजन, एक व्यंजन से दूसरे व्यंजन, एक व्यंजन के दूसरे व्यंजन से मिलने पर संयुक्त व्यंजन वर्ण बनता है। जैसे संयोगी छ में क जोड़ स जोड़ अ बराबर संयोगी छ, त जोड़ र जोड़ अ बराबर त्र, ज जोड़ य जोड़ अ बराबर ज्ञ, स जोड़ र जोड़ अ बराबर स्र, द जोड़ य जोड़ अ बराबर द्य। तो जिस व्यंजन वर्ण में एक से अधिक व्यंजन जुटे रहते हैं उन्हें संयुक्त व्यंजन कहते हैं। मात्रा, कोई स्वर जब व्यंजन में जोड़ा जाता है तो वह मात्रा के रूप में दिखलाया जाता है। मात्रा के व्यंजन में जुड़ने पर उसका हल चिन्ह लुप्त हो जाता है, मतलब गायब हो जाता है। अ की कोई मात्रा नहीं होती। अ जब हलंत के साथ जुड़ता है तो वर्णों के हल चिन्ह का लोप हो जाता है, गायब हो जाता है। जैसे क जोड़ अ क, घ जोड़ ई बराबर घी, ज जोड़ री बराबर जी, म जोड़ ए बराबर में, व जोड़ अ बराबर व। इसी तरह से और उदाहरण दिए गए हैं।
जिस व्यंजन में जो स्वर जुटता है, उसी का मात्रा लगता है। वर्ण संयोजन। दिए गए स्वर एवं व्यंजन वर्णों तथा योगवाह को जोड़कर सार्थक पद बनाने की प्रक्रिया को वर्ण संयोजन कहते हैं। अर्थात वर्णों को जोड़कर शब्द बनाने का काम जो है, वह वर्ण संयोजन कहलाता है। जैसे स जोड़ अ जोड़ द जोड़ आय जोड़ व जोड़ अ बराबर सदैव। वर्ण विन्यास या वर्ण विच्छेद। स्वर, व्यंजन, वर्णों एवं योगवाह को पृथक पृथक करके लिखने की प्रक्रिया वर्ण विन्यास कहलाती है। अर्थात किसी शब्द में जो जो अक्षर हैं, उन्हें अलग करके लिखना वर्ण विन्यास या वर्ण विच्छेद कहलाता है। जैसे चतुरा बराबर च जोड़ अ जोड़ त जोड़ उ जोड़ र जोड़ अ जोड़ विसर्ग। इसी तरह से प्रकारम का उदाहरण है। प्रकारम बराबर प जोड़ र जोड़ अ जोड़ क जोड़ आ जोड़ र जोड़ अ जोड़ म प्रकारम। अब अकारांत और आकारांत शब्द के बारे में बता रहा है। जिन शब्दों के अंतिम वर्ण में अ होता है, वे अकारांत शब्द कहलाते हैं, जैसे प्रणव, अध्यापक, वृक्ष, चिकित्सक, मोहन, पत्र, फल आदि। आकारांत जिनके अंत में आ होता है, वे शब्द आकारांत शब्द कहलाते हैं, जैसे कक्षा, बाला, कन्या, माता आदि। अकारांत के बारे में देखते हैं, पहला शब्द प्रणव है। प्रणव का अंतिम अक्षर व है, व में व जोड़ अ, सबसे अंत में अ है, इसलिए अकारांत है। अध्यापक का अंतिम अक्षर क है, क में क जोड़ अ, सबसे अंतिम अक्षर अ है, इसलिए इसे अकारांत कहा जाएगा। आकारांत शब्द में जैसे बाला, बाला का अंतिम अक्षर है ला, ला में है ल जोड़ आ, सबसे अंत में आ है, इसलिए आकारांत कहा जाएगा। माता, माता का अंतिम अक्षर है ता, ता में त जोड़ आ बराबर ता, सबसे अंत में आ है, इसलिए माता को आकारांत शब्द कहा जाएगा। जिस शब्द के अंत में सबसे अंत में अ रहता उसे अकारांत, और जिस शब्द के सबसे अंत में आ रहता उसे आकारांत कहा जाता है। इसी तरह से जिस शब्द का अंतिम अक्षर ई रहेगा उसे इकारांत, अंतिम अक्षर उ रहेगा तो उकारांत कहा जाएगा। यहाँ यह पाठ समाप्त होता है।